गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने अपने घरों में स्वस्थ व सुरक्षित होंगे। बच्चों, Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत दैनिक पठन पाठन में आज प्रस्तुत है गृह शिल्प का कक्षा आठ का पाठ सामान्य बीमारियाँ एवं बचाव। आइए जानते हैं। फाइलेरिया। फाइलेरिया रोग क्यूलीफ्लेक्स जाति के मच्छर के काटने से होता है। क्यूलीफ्लेक्स मच्छर कमरे में अंधेरे स्थानों पर तथा गहरे रंग के कपड़ों के पीछे छिपे रहते हैं। रात्रि को उन स्थानों से निकलकर मनुष्य को काटते हैं और उन्हें रोगी बना देते हैं। ये देखें, ये उस मच्छर का चित्र है। लक्षण: पैर में सूजन हो जाना, चलने में परेशानी होना। लक्षण प्रकट होने वाले होने पर तुरंत डॉक्टर से मिलकर इसका उपचार कराना चाहिए। फाइलेरिया से बचने के लिए भी वही उपाय अपनाने चाहिए जो मलेरिया के होने पर किए जाते हैं। डेंगू बुखार। डेंगू बुखार एक विषाणु जनित रोग है। यह एडीज एजिप्ट नामक मच्छर के काटने से फैलता है। यदि मच्छर डेंगू बुखार से ग्रसित व्यक्ति को काट कर किसी स्वस्थ व्यक्ति को काट लेता है तो डेंगू वायरस उस स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में चला जाता है, जिससे स्वस्थ व्यक्ति को भी बुखार हो जाता है। लक्षण: कभी-कभी रोगी के शरीर में आंतरिक रक्तस्राव हो जाता है, जिससे शरीर में प्लेटलेट्स का स्तर कम हो जाता है। सर दर्द, आँखों में दर्द, बदन दर्द, जोड़ों में दर्द का होना, भूख का कम लगना, जी मचलाना, दस्त लगना, त्वचा पर लाल चकत्ते आना। अधिकांश गंभीर स्थिति में आँख, नाक में से खून भी निकलता है। ठंड लगने के साथ अचानक तेज बुखार का चढ़ना। ऐसे मच्छरों की कुछ खास विशेषताएँ होती हैं, आइए जानते हैं। इन मच्छरों के शरीर पर काले व सफ़ेद रंग की धारियाँ होती हैं। देखिए यहाँ पे चित्र में दिखाई दे रहा है, इनमें सफ़ेद रंग के बीच-बीच में निशान बने हुए हैं। ठंडे, साफ एवं इस प्रकार के मच्छर दिन में ज़्यादा काटते हैं। ठंडे, साफ एवं छांव वाली जगह पर ज़्यादा रहते हैं। ये अधिक दिनों तक रखे साफ पानी में अंडा देकर अपनी वृद्धि करते हैं।
अभ्यास कार्य देखते हैं बच्चों। डेंगू बुखार के लिए के कोई चार लक्षण लिखिए। फाइलेरिया रोग के क्या लक्षण हैं? ये कैसे फैलता है? डेंगू के मच्छर की कुछ खास विशेषताएँ बताओ। बच्चों, आप अपने आसपास देखो और एक सूची बनाओ कि कहाँ कहाँ पानी भरा हुआ है और उसको कैसे हटाया जा सकता है। इसी के साथ आज का यह अंक समाप्त होता है। कल नए अंक के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए सभी बच्चों को बाय।